हलो फ्रेंड्स आज की रेस्पी पालक के पूड़ी की रेस्पी है जो खाने में तो बहुत टेस्टी लगती ही है और बनाना भी बिल्कुल आसान है यह बहुत ही हेली रेस्पी है इसे आप बच्चों के टीफिन में दे सकते हैं अगर आपके बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो इस तरीके से आप उन्हें खिला सकते हैं तो मैंने 200 ग्राम पालक को अच्छे से धो कर उसे 2-3 मिनट के लिए उबाल लिया है ठंडा होने के बाद इसे जार में डाल देंगे 2-3 हरी मिर्चे लेंगे 1 चम्म धनिया लेंगे और आधा चम्म जीरा लेंगे 1 टुकड़ा यमसारा पाटा ले सकते हैं और इसमें मैंने 4 चमच भरके सूजी डाल दिया है सूची से जो है यह पूड़ी बहुत देर तक क्रिस्पी रहती है और जो हमने पालक को पीसा था ओभी इसमें हम डाल देंगे इसके बाद इसमें एक चम्मत तेल डाल देंगे और आधा चमच इसमें नमक डाल देंगे नमक स्वात के हमसार डालिएगा और इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे यह पालक की पूड़ी बनाना बिल्कुल ही आसान है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगती है वीडियो को अंतिमतर जरूर देखिएगा इसके बाद हम पानी थोड़ थोड़ा पानी डालकर हम सौफ्ट सा आटा लगाएंगे जब थोड़ा सौफ्ट आटा लगाएंगे तो सूजी फूलेगी और आटा लगाने के बाद इसे दस मिनट के लिए रेश्ट के लिए रह देंगे कि ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल जाए और दस मिनट के बा एक साथ हम बना कर तयार कर लेंगे तो बनाने में बहुत ही आसानी हो जाएगी देखे मैंने पेड़े जो है अच्छे से बना लिये हैं अब इस पर जो है थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे एक साथ और इसके बाद हम पूड़ी जो है बेल लेंगे पूड़ी को जादे पतला नहीं बेलेंगे मीडियम ही बेलेंगे जादे पतला बेल देंगे तो पूड़ी जो है अच्छे से फूलेगी नहीं और एक साथ जो है सारे पूड़ी हम बना कर तयार कर लेंगे देखिये मैंने सारे पूरी बना कर तयार कर लिए हैं और तेल को मैंने पहले ही रह दिया था गैस पर गरम होने के लिए तेल जो है बहुत अच्छे से गरम होना चाहिए तभी पूरी जो है ऐच्छे से फूलेगी मैंने दो पूड़ी एक साथ डाल दी है और इसे हिलाते डूलाते हुए पूड़ी को हम तलेंगे इससे जो है पूड़ी बहुत ही अच्छे से फूलेगी पूरी को हम medium to high flame पर ही तलेंगे जब high flame रहेगा तो पूरी बहुत ही अच्छे से फूल जाएगी और इसे 2-3 मिनद में पूरी तल कर तयार हो जाती है देखिए कितनी अच्छे से पूरी फूली हुई है देखने में अच्छी लग रही है पूरी अच्छे से तल चुकी है अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सस्क्राइब भी कीजिएगा और ये बार ये पालक की पूरी जरूर ट्राय कीजिएगा आपको और आपकी पूरी फैमली को जरूर पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइब भी जरूर कर दीजिएगा